bar graph draw करना है इस गिवन टेबल के लिए। तो इसमें हमें डेज के नेम दिए गए हैं और अटेंडेंस दी गई है Class की। तो यहाँ पे मंडे को अटेंडेंस रहती है Class में थर्टी, ट्यूसडे को 28, वेडनेसडे को 25, थर्सडे को 29, फ्राइडे को 34 एंड सैटरडे को 32। तो इसको हम ग्राफ पे शो करा लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने पहले ही राइट कर लिए हैं यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन, इसके अलोंग हम राइट करेंगे डेज को और वर्टिकल लाइन के अलोंग हम राइट करेंगे अटेंडेंस इन Class. तो मैंने यहाँ पे टेन टेन का गैप ले लिया इन सब में, जीरो टू टेन, फिर इसके बाद twenty, thirty, forty and fifty, ठीक है। तो यहाँ पे मंडे को कितने रहते हैं, ये रहते हैं थर्टी। तो मैं इधर एक बना लेता हूँ, यहाँ पे एक बार बना लेता हूँ, ठीक है ना, थर्टी पे, तो ये हो जाएगा और यहाँ पे ये रहेगा, ठीक है। तो एक बार बन गई इसकी रेक्टेंगुलर, इसमें राइट कर देंगे हम मंडे, ठीक है ना, क्या राइट करते हैं इसमें, मंडे राइट करते हैं, ठीक है। इसके बाद ट्यूसडे को है 28, तो देखेंगे हम यहाँ पे, देखिए यहाँ से यहाँ तक 10 हो जाएगा, 20 हो जाएगा, यहाँ पे 25, फिर इसके यहाँ पे आगे 25 के बाद 26, 27 एंड 28, ठीक है। तो यहाँ पे रहेगा 28, क्योंकि जो ये बॉक्स है ना इसमें हमारे पास 10 छोटे छोटे बॉक्सेस हैं, ठीक है, तो इसलिए ये रहेगा 28। तो यहाँ पे लाइन खींच देते हैं हम, एक इधर खींच देते हैं और यहाँ पे इसको मीट करा देते हैं, ठीक है। ये रहेंगे किसको, ट्यूसडे को। अब देखते हैं इसके बाद वेडनेसडे को 25, तो ये 25 राइट करते हैं हम यहाँ पे, इसके लिए लाइन खींचेंगे 25 के लिए, तो यहाँ पे एक लाइन इधर खींच देते हैं, तो इधर मैं लाइन खींच देता हूँ इसको, तो ये हो जाएगा वेडनेसडे का। इसके बाद देखते हैं हम थर्सडे के लिए, तो ये रहेगा 29, ठीक है। तो 29 कहाँ पे रहेगा हमारा, देखिए ये पूरा 30 होगा, इससे एक कम, ठीक है, इससे एक कम, तो लाइन खींच लेते हैं इसके लिए, तो ये आ जाएगी यहाँ पे और ये लाइन आएगी इधर। अब इनको मीट करा देते हैं यहाँ पे, ठीक है ना, 29 के लिए, तो ये आ जाएगा हमारा थर्सडे। इसके बाद देखते हैं इसमें ये है फ्राइडे का 34, ठीक है, तो फ्राइडे के लिए राइट करते हैं 34। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक तो कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा, इससे ये 35 हो जाएगा, तो इससे एक कम ले लेते हैं, ठीक है, तो ये रहेगा 34 के लिए। दूसरी लाइन खींच लेता हूं मैं पूरे बॉक्स को बनाने के लिए, तो ये आ जाएगा फ्राइडे के लिए। इसके बाद मैं राइट करता हूं यहाँ पे सैटरडे का जो है 32, तो 32 कैसे आएगा हमारा, तो ये यहाँ से यहाँ तक 30 हो गया, इससे दो बॉक्स और आगे, तो यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। अब लाइन खींच लेते हैं इसके लिए, तो लाइन बनेगी एक तो ये आ जाएगी यहाँ पे और एक आएगी यहाँ पे ये वाली लाइन, ठीक है, तो ये मीट करा देते हैं, तो ये रहेगा सैटरडे का। तो इस तरह से हमने इस टेबल को bar graph पे रिप्रेजेंट करा दिया है। अब देखिए इसको ना हम कुछ इस तरह से भी रिप्रेजेंट करा सकते हैं, जैसे देखो यहाँ पे पहले मैंने लिया था टेन टेन का गैप, अब मैं यहाँ पे लेता हूँ कितने का, वन वन का गैप, लेकिन इधर मैंने 25 का गैप लिया है, ठीक है ना। तो जो bar graph है आपका उसमें इनका गैप सेम रहना चाहिए, तो इसके लिए क्या करेंगे हम, जो हमने यहाँ पे गैप डिफरेंट लिया है, गैप लिया है जो, इसके लिए हम यहाँ पे किंक बनाएंगे एक, तो ये किंक बना देता हूँ मैं, कुछ इस तरह से होगी, ठीक है।
तो ये यहाँ से यहाँ तक 25 रहेगा, इसके बाद हमने वन वन का गैप लिया है, तो यहाँ पे ये आ जाएगा हमारा डेज और ये आ जाएगा अटेंडेंस इन क्लास, ठीक है। तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, तो मंडे को ये 30 हो जाएगा, यहाँ पे ट्यूसडे को हो जाएगा 28 और इसके बाद वेडनेसडे को हो जाएगा 25, थर्सडे को हो जाएगा 29, फ्राइडे को हो जाएगा 34 और सैटरडे को हो जाएगा 32। तो इस तरह से दोनों में से आप किसी का भी यूज कर सकते हो, ठीक है। या तो आप ये किंक वाला यूज कर लें, अदरवाइज आप ऐसे टेन टेन का गैप लेके भी बना सकते हैं इसको।